आप सबों का trlss classes में स्वागत है और इस वीडियो लेक्चर्स में हम लोग समझेंगे quadratic equations and nature of roots. ये टॉपिक्स हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। quadratic equations को हिंदी में द्विघात समीकरण भी कहते हैं। तो इसमें हम लोग समझेंगे, इसमें तीन मेथड से quadratic equation को सॉल्व करेंगे। सबसे पहले समझते हैं quadratic equations कहते किसको। जैसे ये ये जनरल फॉर्मेट है, a x square plus b x plus c equal to zero, जहाँ पर a not equal to zero होना चाहिए और ए बी सी हमारा रियल नंबर है। जैसे हम यहाँ देखें, अगर example one, x square plus two x plus three equal to zero, ये एक इक्वेशन है और इसमें जो वेरिएबल है वो एक्स है। यदि वेरिएबल का जो हाईएस्ट पावर दो रहे तो उसको हम लोग quadratic equations कहते हैं। जैसे x square plus two x plus three equal to zero है तो ये एक quadratic equation है क्योंकि इसमें एक्स का पावर दो है और इसमें ए बी सी को क्या हो जाएगा, ए बी सी को कोफिशिएंट कहते हैं। जैसे ये एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट यहाँ कुछ कोई भी नहीं होता तो वन होता है, तो ए का वैल्यू वन हो गया। बी हमारा एक्स का कोफिशिएंट कहते हैं जो टू हो गया, और सी हमारा कांस्टेंट टर्म होता है तो यहाँ थ्री हो गया। तो ए बी सी आइडेंटिफाई करना समझ में आ गया। दूसरा भी एग्जाम्पल हमारा क्या है, x square plus four equal to zero, तो ये भी एक quadratic equation है। तो इसको स्टैंडर्ड फॉर्मेट में कैसे लिखेंगे, एक्स स्क्वायर तो है ही, प्लस एक्स वाला टर्म नहीं है इसमें, तो इसको जीरो इंटू एक्स लिख सकते हैं, plus four equal to zero. फिर यहाँ से कोफिशिएंट जो है ए का वैल्यू एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट वन है। आप देख सकते हैं कि बी हमारा जीरो है और सी जो है कांस्टेंट टर्म चार है। तो इस तरीके से ए बी सी आइडेंटिफाई करते हैं। थर्ड एग्जांपल हम लोग देख सकते हैं कि x cube plus x square plus three x plus four equal to zero, ये quadratic equation नहीं है क्योंकि इसमें हाईएस्ट पावर जो वेरिएबल का है वो थ्री है, तो ये ध्यान रखना है। इसी तरीके से एक और एग्जांपल अगर ले लें, x plus four equal to zero, तो ये भी quadratic equation नहीं है क्योंकि इसमें हमारा वेरिएबल जो एक्स का पावर वन ही है। तो quadratic equation के लिए ये बहुत ज़रूरी है कि वेरिएबल्स का पावर, माने जो वेरिएबल है उसका सबसे ज़्यादा पावर दो ही रहे उस इक्वेशंस में, तो उसको हम लोग quadratic equations कहते हैं। तो हम लोग यहाँ तीन मेथड समझेंगे, एक तो factorization method for solving quadratic equations, फिर दूसरा समझेंगे solution of quadratic equations by completing the square, और तीसरा हम लोग समझेंगे solution of quadratic equations using quadratic formula, जिसमें हम लोग डिस्क्रिमिनेंट वगैरह निकालते हैं। तो तीनों मेथड को एग्जाम्पल्स के थ्रू समझेंगे।
जैसे ये क्वेश्चन ले लिए x square plus five x plus six equal to zero, काफ़ी इजी क्वेश्चन है। इसको हम लोग सबसे पहले फैक्टराइजेशन मेथड से समझते हैं किस तरीके से सॉल्व करते हैं। तो फैक्टराइजेशन मेथड में जैसे सब जैसे ये एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट ले लिए quadratic equations का, a x square plus b x plus c equal to zero. तो सबसे पहले स्टेप वन में हम लोग को ये और ये यहाँ यहाँ जो भी रहेगा उसको मल्टीप्लाई करना है। तो मल्टीप्लाई कर दिए तो a x square into c हो गया। स्टेप वन में फर्स्ट और थर्ड टर्म को मल्टीप्लाई करना है, कर दिए। सेकेंड स्टेप में हम लोग को बीच वाले पार्ट्स को दो भाग में डिवाइड करना है। Divide b x into two parts such that पहला पार्ट और दूसरे पार्ट को जोड़ने पर बीच वाला आ जाए, बी एक्स आ जाए, और पहले पार्ट और दूसरे पार्ट को गुना करने पर a c into x square आ जाए। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान रखना है। और इस डिवाइड करने में हम लोग एलसीएम का कंसेप्ट यूज होंगे, जो एग्जाम्पल्स हैं समझ में आएगा। तीसरा, जब डिवाइड हो जाए फिर कॉमन लेके और convert into product of linear factors, और फिर उसको हम लोग जीरो से एंड इक्वेट विथ जीरो, है ना, मतलब जीरो से इक्वेट करके फिर उसका सॉल्यूशन निकालेंगे। तो ये स्टेप्स दिमाग में हो जाएगा जब एग्जाम्पल से समझ में आएगा। जैसे ये एग्जाम्पल है x square plus five x plus six equal to zero, और हम लोग को इसको फैक्टराइजेशन मेथड से करना है। तो सबसे पहले इसको और ये दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, x square into six, six x square हो गया। अब ये जो सिक्स है उसको एलसीएम ले लेंगे, टू थ्री वन ऐसे फैक्टर में डिवाइड करिए, two into three into one, जिसको हम लोग थ्री इंटू टू भी लिख सकते हैं। तो ये दो पेयर जो फैक्टर का कुछ इस तरीके से बन रहा है, देख सकते हैं। ये दो फैक्टर इस तरीके से है कि दोनों का सम, जैसे फाइव एक्स बराबर three x plus t x, मतलब बीच वाले को दो पार्ट में डिवाइड कर दिए तो दोनों का सम बीच वाले के बराबर हो गया। फिर वो दोनों पार्ट का जो हम लोग प्रोडक्ट किए तो वो ए सी एक्स स्क्वायर मतलब सिक्स एक्स स्क्वायर के बाद बात हो गया। मतलब ये हमारा इसको डिसाइड करने के लिए ये सारा चीज़ किया गया, तो ये हमारा ओके है मतलब। तो इसको फिर यूज़ करेंगे। जैसे अब एक्स स्क्वायर और फाइव एक्स की जगह में three x plus two x plus six लिख दिए। फिर ये दोनों में एक्स कॉमन है तो एक्स ले लिए, एक्स प्लस थ्री हो गया, और इसमें टू टू कॉमन है तो टू ले लिए, टू एक्स प्लस थ्री हो गया। फिर ये दोनों में एक्स प्लस थ्री कॉमन है, एक्स प्लस थ्री कॉमन है तो एक्स प्लस थ्री कॉमन ले लिए, एक्स प्लस टू हो गया। इस तरीके से ये लीनियर फैक्टर में हो गया कन्वर्ट। लीनियर मतलब एक्स की पावर वन है तो लीनियर फैक्टर्स में हो गए। फिर इसको जीरो से इक्वेट करेंगे तो एक्स का वैल्यू माइनस थ्री आ गया, इसको जीरो से इक्वेट करेंगे तो एक्स का वैल्यू इससे माइनस थ्री आ गया और इससे माइनस टू आ गया। तो मेथड वन समझ में आ गया होगा। अब दूसरा मेथड समझते हैं, completing square method. Completing square methods में हम लोग को क्या समझना है कि एक तो दो तीन फॉर्मूला जो याद रखना है, A square minus B square equal to A plus B into A minus B, A square plus two A B plus B square equal to A plus B का whole square, A square minus two A B plus B square equal to A minus B का होल स्क्वायर। तो ये तीन फार्मूलाज हैं जो यूज होंगे। कंप्लीटिंग स्क्वायर मेथड्स में हम लोग को ये ध्यान रखना है कि ये तीनों फार्मूला का यूज़ करना है। तो सबसे पहले ये तो x square plus five x plus six equal to zero है, तो इसको पूरे को स्क्वायर फॉर्मेट में चेंज करना है। तो सबसे पहले जो एक्स स्क्वायर है उसको तो एक्स स्क्वायर ही रहने दिए, और जो भी बीच में रहे, जैसे कुछ भी रहे, फाइव एक्स है तो कोई बात नहीं, जो भी रहे टू इंटू एक्स तो लिखना ही लिखना है, और इस जगह में हमको फिल करना है, ये ध्यान रखना। टू इंटू एक्स फिक्स है, यही होगा। अब सोचना है कि फाइव एक्स लाना है तो यहाँ पर क्या फिल करें, तो फाइव एक्स लाना है तो यहाँ पर फाइव बाई टू फिल करेंगे, तो यहाँ पर दिमाग लगाना फिल क्या करें। तो x square plus two A B आ गया, मतलब हम बता रहे हैं A square plus two A B वाला फॉर्मेट। अब जो यहाँ फिल करेंगे उसको एक बार स्क्वायर करके सम में भी करेंगे और वही चीज़ स्क्वायर करके माइनस में भी करेंगे। तो देख सकते हैं ये फिल किए फाइव बाई टू, तो फाइव बाई टू का स्क्वायर कर दिए प्लस में, फिर फाइव बाई टू का स्क्वायर कर दिए माइनस में। तो ये दोनों अगर देखा जाए तो कैंसिल होके फिर यही बचेगा, लेकिन इसका बेनिफिट अभी समझ में आएगा। तो ये दोनों कर दिए। अब ये सिक्स जो है यहाँ पर आ गया, फिर हम लोग देख रहे हैं ये सिक्स को एज it is रहने दिए। अब यहाँ से यहाँ तक जो है एक फार्मूला का फॉर्मेट में आ गया, देख सकते हैं A square plus two A B plus B square. तो अभी बताया कि A square plus two A B plus B square क्या होता है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर। तो ए ये है, बी ये है, तो x plus five by two का होल स्क्वायर ये चेंज हो गया। अब ये दोनों को सॉल्व करना है, ये पच्चीस बाई चार हो गया प्लस छः हो गया, ये दोनों सिंप्लीफाई करेंगे तो माइनस वन बाई फोर आ जाएगा। फिर अब यहाँ से अब क्या करेंगे, अब हम लोगों को पता है कि ये वन बाई फोर को वन बाई टू का स्क्वायर लिख सकते हैं हम लोग। तो फिर ये पूरा एक A square minus B square के फॉर्मेट में आ गया। तो अभी बताइए A square minus B square A plus B into A minus B होता है। तो यहाँ से ये ए फिर बीच में प्लस बी फिर A minus B equal to zero हो गया। फिर ये दोनों को ये x को x रहने दिए, पाँच प्लस एक बाय दो हो गया, एक ये पाँच माइनस एक बाय दो मतलब x plus three x plus two हो जाएगा, क्योंकि छः बाय दो तीन हो जाएंगे, चार बाय दो दो हो जाएंगे। और इस तरीके से फिर x x equal to minus three answer हो जाएगा और x equal to minus two आ जाएगा जब ये दोनों को जीरो से इक्वेट करेंगे। तो ये समझ में आ गया होगा कंप्लीटिंग स्क्वायर मेथड्स।
तीसरा मेथड हम लोग समझते हैं क्वाड्रेटिक फार्मूला मेथड्स। जैसे ये a x square plus b x plus c equal to zero एक quadratic equation मान लिए, स्टैंडर्ड quadratic equation, जहाँ ए जो है नॉट इक्वल टू जीरो है और डी को डिस्क्रिमिनेंट कहते हैं, जिसका फॉर्मूला होता है b square minus four a c, तो ये ध्यान रखना है। तो उसके बाद अल्फ़ा, अल्फ़ा का जो दो roots होते हैं, अल्फ़ा बीटा को दो roots, two roots of the quadratic equation कहते हैं। तो अल्फ़ा जो होता है वो minus b plus under root d by two a होता है और बीटा हमारा minus b minus under root d by two a होता है। तो ये ध्यान रखना है। तो ये स्टैंडर्ड फार्मूला है। उसके बाद नेचर ऑफ roots, फॉर्मूले में समझना नेचर roots, यदि डी का वैल्यू जीरो आता है, डिस्क्रिमिनेंट का वैल्यू यदि जीरो आ जाए b square minus four a c में पुट करने के बाद, तो वहाँ से समझ जाना है कि roots will be real and equal, क्योंकि ये डी वाला पार्ट जीरो हो जाएगा तो minus b by two a ही बचेगा, minus b by two a. यदि डी का वैल्यू ग्रेटर देन जीरो हो जाए तो roots will be real but not equal. Real होंगे लेकिन वास्तविक होंगे लेकिन बराबर नहीं होंगे, roots will be real but not equal. यदि डी का वैल्यू, ये जो डी है इसका वैल्यू लेस देन जीरो आ जाए तो roots will be imaginary. ये तीन कंडीशंस को ध्यान में रखना है। अब यहाँ से हम लोग देख सकते हैं एग्जाम्पल से, जैसे x square plus five x plus six बराबर जीरो, तो यहाँ से ए का वैल्यू वन, बी का वैल्यू फाइव, सी का वैल्यू सिक्स हो गया। तो डी निकाल दिए, डी हमारा फॉर्मूले से वन आ गया, वन आ गया मतलब ग्रेटर देन जीरो है, मतलब roots रियल एंड डिफरेंट होंगे। फिर अल्फ़ा बीटा का जो फॉर्मूला है वो लगा दिए minus b under root d by two a. फिर इसको सिंप्लीफाई करने के बाद माइनस टू आ गया और बीटा का वैल्यू जो है सिंप्लीफाई करने से माइनस थ्री आ गया। तो हम लोग देख सकते हैं तीनों मेथड से आंसर्स हमारे सेम आ गए। अब ये क्वेश्चन आप लोगों को प्रैक्टिस के लिए दिया जा रहा है, solve quadratic equations using three methods and verify answer. Factorization method से भी सॉल्व करिए, कंप्लीटिंग स्क्वायर मेथड से भी करिए और क्वाड्रेटिक फार्मूला मेथड से भी सॉल्व करिए। X square plus seven x plus twelve equal to zero, x square plus eight x plus twelve equal to zero, x square plus seven x plus six equal to zero. तो ये पहले का आंसर है माइनस चार माइनस तीन, दूसरे का आंसर है माइनस छः माइनस दो और तीसरे का आंसर है माइनस छः और माइनस वन। तो तीनों मेथड से इसको सॉल्व करने की कोशिश करो ताकि तीनों मेथड्स का कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। और कोई भी डाउट्स हो तो आप कमेंट कर सकते हो ताकि और आपके डाउट्स को हम सॉल्व कर सकें और आप लोग को स्टडी में हेल्प कर सकें। Thank you.